इंग्लेंड के खिलाब तीसरे टेस्ट के पहले दिन बाबा राजम और आगा सलमाल में मिलकर तुफानिस सतकिय पारी खिल इंग्लेंड के गिनबाजों की धज्या उड़ा दी जेहां दोस्तों कैसा रहा तीसरे टेस्ट मुकाबले के पहले दिन का हाल बताएंगे आपको आज की इस बहादी खास वीडियो में आगे लेकिन इससे पहले अगर आप भी हैं पाकिस्तान क्रिकेट टीम के फैन तो इस वीडियो को दिल से एक लाइक कर दीजे साथी चैनल को स पहले बले बाजी करने का फैसला किया पाकिस्तान के और से आज पारी की सुरुवात करने शान मसूद और अब्दुल्ला सफिक मैदान पर आए हला कि आपको बता दे कि आज अब्दुला सफिक 8 रंड मना कर जैक लीच का सिकार हुए इसके बाद अजार अली ने सान मसूद का बखुबी साथ मी बाया, हाला कि आपको बता दे कि शाहन मशूर भी महस तीसी रन बना पाए और वो मार्क वूट की गेन पर आउट हो गए, अजार अली और बाबा राजम के बीच तीसरे विकेट के लिए अर्धे सतकिय साज़दारी देखने को मिली, हाला कि इसके बाद अजार अली 45 रन के नीजी स्कोर पर रॉबिंशन का सिकार हुए, कप्तान बाबा राजम ने साउट सकिल के साथ मिलकर फिर एक और साज़दारी की, ये साज़दारी काफी छोटी थी, मगर टीम के लिए काफी महतोपोंट थी, लेकिन साउट सकिल भी 23 रन मना कर रिहान एह महमत का सिकार हुए, आपको बता दे कि पाकिस्तान के विकेट कीपर बलिबाज महमत रिजवान आज 19 रन ही बना सके, रिजवान के आउट होते ही पाकिस्तान की टीम बैक फूट पर नजर आने लगी, लेकिन आगा सलमान ने कप्तान बाबा राजम का साथ दिया, और पाकि पाकिस्तान की पूरी टीम बना सके, आपको बता दे कि पाकिस्तान के टीम 304 रनों पर आउट हुई है, देखना दिल्चस्प होगा कि पाकिस्तान के एक खतरनाक गिनबाज इंगलैन को पहली पारी में कितने ज़द आउट करते हैं, आपको हमरे वीडियो अच्छा लगा ह पोटो ज़्यादा से ज़्यादा लोगों तक सेहर किजिए, अपना भूमुले समय देने के लिए धन्यवाद